हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
राशन डीलर ने हड़पी ग्रामीणों की सामग्री, धांधली के खिलाफ प्रदर्शन, मुख्यमंत्री के नाम सौंपा ज्ञापन। संभाग के पाली जिले में जैतारण तहसील की ग्राम पंचायत आनंदपुर कालू के ग्राम बस्सी के रहने वाले ग्रामीणों ने आज संभागीय आयुक्त के जोधपुर कलेक्ट्रेट स्थित कार्यालय पहुंचकर प्रदर्शन किया। उन्होंने यह प्रदर्शन राशन डीलर द्वारा सामग्री में की जा रही धांधली के खिलाफ किया। साथ ही मुख्यमंत्री के नाम का एक ज्ञापन यहाँ प्रशासन को सौंपा। उन्होंने ज्ञापन में इस राशन डीलर का लाइसेंस निलंबित करने की मांग की है। ग्रामीणों ने बताया कि राशन डीलर ओगडऱाम देवासी राशन सामग्री के वितरण में लंबे समय से धांधली कर रहा है। वो पोस्ट मशीन में आधार कार्ड व अंगूठा स्कैन करवाकर सामान देने में आनाकानी करता है और सारी सामग्री हड़प कर उसे बाजार में बेच देता है। उसने उपभोक्ताओं को पिछले 4 सालों में कभी पर्ची नहीं दी। जब भी पिछले माह का गेहूं, चीनी, केरोसिन बकाया रहता है तो चालू माह का दे देता है। ग्रामीणों ने जागरूकता दिखाते हुए जब खाद्य विभाग के POS machine के एंट्रियों को निकालकर चेक किया तो पता चला कि राशन विक्रेता राशनधारियों के साथ लगभग 300 क्विंटल गेहूं, 15 क्विंटल शक्कर व 6000 लीटर से ज्यादा केरोसिन हड़प गया है। इस संबंध में ग्रामीणों ने मामला भी दर्ज करवाया, लेकिन कार्रवाई नहीं हो पाई। ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री के नाम दिए ज्ञापन में राशन डीलर के खिलाफ मामले में कार्रवाई करने और उसका लाइसेंस निलंबित करने की मांग की। इसके लिए उन्होंने हाथों में बैनर लेकर प्रदर्शन भी किया।
और आनंदपुर कालू बस्सी गांव में जो राशन डीलर है, जो अपनी पूरी बेईमानी कर कर अपने ग्राहकों को मतलब डबल ट्रांजेक्शन करके 70 किलो मशीन से POSO machine 70 kilo उठाकर राशन डीलर अपने ग्राहकों को खाली 35 किलो देता है और राशन में 35 किलो इंदराज करता है। उसके लिए हमने बहुत बार इन गरीबों की शिकायत लेके पाली भी गए, जगह जगह गए और उसकी बेईमानी अभी तक ठहरी नहीं। उसका कोटा निलंबित किया गया और परिवर्तन अधिकारी ने ये लिखा था कि बड़ी धांधली पाई गई, राजनीतिक दबाव में आने के कारण वापस उसको कोटा दे दिया गया और गरीबों के साथ में बहुत बड़ा अन्याय हो रहा है। और उसकी समस्या ये है कि मेरे वहाँ पे ओगडराम जो है हमारे समाज का होने के नाते भी, राशन डीलर होने के नाते हर गरीब आदमी को कोई तमीज से बात नहीं, कोई ग्राहक पर्ची नहीं देता है, किसी तरह का मतलब जिसमें सबूत नहीं मिले कि भाई ये डबल ट्रांजेक्शन कर रहा है। बार बार POSO machine बता रही है डबल ट्रांजेक्शन करके 50 किलो उठाकर 25 किलो गेहूं देता है, 25 किलो खुद खा जाता है। इसकी शिकायत के लिए हम 8-9 महीने से कोटा 8 महीने निलंबित रखा और अभी कोटा दे दिया गया। और हम लोग तो अभी चिल्ला रहे भाई हम गरीब लोगों का अंदाज कहाँ गया। जिनको पास जमी जगह खूब है उनको गेहूं मिल रहा है और जो खाद्य सुरक्षा में जुड़ने के लायक है उसको गेहूं से खाद्य सुरक्षा से नाम हटाने के लिए शिकायत करता है और उल्टी, और गरीबों को हक पूरा नहीं मिल रहा है। डबल ट्रांजेक्शन करके सिंगल गेहूं देना और गिराक की पर्ची नहीं देना बहुत बड़ी उनकी वो है कमी।
आज आपने क्या किया?
आज हमने यहाँ पर पहले पाली गए थे, पाली 2-3 बार गए तो वहाँ हमारा काम नहीं हुआ, तो हम अपना यहाँ बैनर छपा के हम उनकी पूरी बेईमानी पर्दे पे छपा के लेके आए हैं कि किस प्रकार से वो हमारे साथ ठगी कर रहा है।
वहीं दूसरी ओर बिठौड़ा के रेलवे लाइन के पास मिला युवक का शव। क्षेत्र के बिठौड़ा खुर्द रेलवे लाइन के पास एक व्यक्ति का शव पड़ा मिला। रेल कर्मचारियों द्वारा मिली सूचना के बाद मारवाड़ जंक्शन पुलिस थाना के हेड कांस्टेबल राजू राम मौके पर पहुंची एवं शव को मारवाड़ जंक्शन स्थित मोर्चरी में रखवाया गया। वहीं मृतक के पास से मिले आधार कार्ड में युवक का नाम जयराम पुत्र अरविंद निवासी सराधना अजमेर बताया जा रहा है। मृतक संभवतः अकेला ही रहता है एवं आश्रम में आता जाता रहता था। फिलहाल पुलिस द्वारा इस पूरे मामले को लेकर जांच कर रही है। JagrukTV की खास रिपोर्ट।